हेलो दोस्तों तो आज मैं आ चुका हूं दोस्तों कटक के जो railway station है वो को दोस्तों पूरी तरह से जो REDEVELOPMENT का काम है एक्चुअली, जो कि दोस्तों मेन 1200 से ज़्यादा जो स्टेशन है, जो कि बड़े बड़े railway station का REDEVELOPMENT का काम होगा, उनमें से दोस्तों एक स्टेशन है कटक, जो कि दोस्तों आप लोग देखेंगे ना पहली नज़र में तो आप लोगों को पता चलेगा कि कितनी बड़ी और कितनी ह्यूज REDEVELOPMENT का काम हो रहा है कटक में, जो कि दोस्तों उड़ीसा में स्थित है, शायद आप लोगों को पता ही होगा। तो दोस्तों कटक का जो railway station है वो इतना ज़्यादा खूबसूरत होने वाला है इन फ्यूचर, मतलब आप लोग शायद मतलब मतलब आप लोग अंदाज़ा भी नहीं लगा सकते, कुछ भी कह सकते हैं दोस्तों। एयरपोर्ट भी फेल हो जाएगा मैं कह सकता हूँ इससे, मतलब इतना बड़ी बड़ी क्रेन आप लोग देख सकते हो। देखो क्रेन को आप लोग अगर देखेंगे, और ये जो स्टेशन का दोस्तों मेन बिल्डिंग है, मतलब ये एंट्री और एग्जिट लेने वाला जो हिस्सा है ये आप लोग देख सकते हैं। और फिलहाल तो ये रोड मतलब अभी यूज़ नहीं किया जाता है, नॉर्मली जो लोकल एरिया के लोगों हैं वो मतलब यूज़ कर सकते हैं, लेकिन एक्चुअली के लिए अभी ये यूज़ यूजेबल नहीं है। ये आप लोग देख सकते हैं फ्रंट लुक किस तरह का है, और ये बड़ी सा क्रेन, और लेफ्ट साइड में दोस्तों जो है मतलब स्टैंडिंग का है, जो कि गाड़ी और ऑटो वोटो जो है लेफ्ट साइड में खड़ा होगा, जो कि आप लोगों को दिखाऊंगा। तो आप लोग ये देख सकते हैं कि किस तरह का ये आप लोग साइड में बहुत अच्छी से दोस्तों टोटो रखने का, ऑटो रखने का जो काम है, टैक्सी, एक्चुअली आप लोग टैक्सी को कनेक्ट कर सकते हैं इस जगह से ईजिली। आप लोग कटक स्टेशन से आ सकते हैं और कटक स्टेशन से बाहर भी जा सकते हैं। तो कुछ इस तरह का भी आप लोग देख सकते हैं एंट्रेंस कुछ इस तरह का है दोस्तों। हैवी लग रहा है मुझे, मतलब कोई एयरपोर्ट से कम नहीं लग रहा है। लेकिन अगर अभी तो आप लोग ये खूबसूरती देख रहे हो, लेकिन जब स्टेशन में घुसेंगे और आप लोगों को जब दिखेगा ना एक्चुअली कंस्ट्रक्शन वर्क का काम, तो आप लोगों को गजब लगेगा दोस्तों। बहुत सारा कंस्ट्रक्शन वर्क का काम है। आज तक मैंने जितना भी स्टेशन में दोस्तों वीडियो बनाया है REDEVELOPMENT का काम, उनमें से सबसे ज़्यादा जो कंस्ट्रक्शन का काम है ये कटक स्टेशन में हो रहा है, जो कि मुझे बहुत ही पर्सनली बहुत ही अच्छा लगा। एक्चुअली मुझे कंस्ट्रक्शन पसंद है तो कंस्ट्रक्शन रिलेटेड वीडियो बनाता। तो ये कुछ आप लोग देख सकते हो अंदर से अभी तक दोस्तों काम पूरा नहीं हुआ है। एक्चुअली फॉइल लगाने का काम, एक्चुअली पूरा का पूरा स्टेशन जितना मुझे लगता है कि पूरा का पूरा एयर कंडीशनर होने वाला है, मतलब एसी से लैस होगा पूरा का पूरा स्टेशन का ये जो एंट्रेंस है। और नीचे में शायद वेटिंग हॉल भी बनाया जाए। ticket counter का मुझे पता नहीं, आ, लेकिन कुछ इस तरह का दिखता है अगर आप लोग देखेंगे तो कुछ इस तरह का अगर आप लोगों को दिखेगा दोस्तों। ये शायद एसी का जो कंपार्टमेंट होता है जिससे एसी का हवा हवा जाता आता रहता है, कुछ इस तरह का फिलहाल कंस्ट्रक्शन मोड में है। और कटक का ये जो सीढ़ी है दोस्तों, ये सीढ़ी कनेक्ट करता है ओल्ड स्टेशनों के साथ। मतलब ये जो अभी फिलहाल आप लोगों को जो मतलब कंपार्टमेंट दिख रहा है, एक्चुअली जो मतलब बिल्डिंग दिख रहा है, ये नया से बनाया गया है, ये पहले नहीं हुआ करता था। लेकिन इस जगह से इस जगह से अगर आप लोग देखेंगे तो ये हो जाता है ओल्ड स्टेशन, जो कि फिलहाल में ये वर्किंग मोड में है। और इस जगह से आप लोग देख सकते हैं ये जो राइट साइड में आप लोगों को दिखा, बहुत ही ज़्यादा मतलब मालगाड़ी का जो यूज़ होता है फ्रेट ट्रेन का, वो शायद इस जगह से बहुत ज़्यादा कनेक्ट करता है। कटक के आसपास शायद कोई कारखाना या फैक्ट्री और शायद हो सकता है कि कोयला का खदान भी हो, इसीलिए जो है इस जगह पे बहुत ज़्यादा मालगाड़ी का जो यूज़ होते हुए मैंने देखा। और सबसे बड़ी बात है दोस्तों, इस जगह पर जो कंस्ट्रक्शन है, जब आपको लोगों को मैं प्लेटफॉर्म के अंदर ले जाऊँगा और प्लेटफॉर्म के अंदर से आप लोगों को दिखाऊंगा कि कितना ज़्यादा इस जगह पर जो है कंस्ट्रक्शन वर्क हो रहा है।
आप लोग देख के दोस्तों दंग हो जाओगे, क्योंकि दोस्तों मेरा देखा हुआ सबसे ज़्यादा अगर CONSTRUCTION किसी स्टेशन में चल रहा है फिलहाल के दिनों में तो वो है दोस्तों कटक के। और दोस्तों देखो अब इंडिया में बहुत सारे RAILWAY STATION है, मतलब अनबिलीवेबल, मतलब इतना शायद गिन भी नहीं पाए, हालांकि कुछ काउंटेबल होगा, लेकिन दोस्तों उनमें से जो कि मेन मेन बड़े बड़े स्टेशन है, जो बड़े बड़े राज्यों के जो बड़े बड़े स्टेशन है, उनमें से दोस्तों लगभग लगभग 1250 स्टेशनों का जो है पूरी तरह से दोस्तों जो है पीएम गति शक्ति परियोजना के तहत REDEVELOPMENT के काम किया जा रहा है फिलहाल के दिनों में। उसी के तहत जो है कटक का RAILWAY STATION का भी जो है CONSTRUCTION वर्क चल रहा है। ये आप लोग देख सकते हैं CONSTRUCTION को वर्क का जो दोस्तों अभी टेलर देखो, टेलर आगे जाते हुए जब आप लोगों को दिखाएंगे, पीछे बिल्डिंग दिख रहे हो दोस्तों, इतना बड़ा बिल्डिंग जो है, और जो कि दोस्तों एंट्रेंस में मैंने दिखाया शुरू का फुटेज अगर आप लोगों ने नोटिस किया होगा, उधर पे जो बड़ा सा बिल्डिंग है। और अभी जो है फिलहाल हम लोग जा रहे हैं दोस्तों प्लेटफॉर्म नंबर 1 के ओर। और ये फिलहाल अगर आप लोग देखेंगे उधर एकदम राइट साइड में प्लेटफॉर्म नंबर 1 है, उसके बाद 2 और फिलहाल ये 3 और 4। देखो आप लोगों को यहाँ पर दोस्तों फुट ओवर ब्रिज भी बनते हुए दिख रहा है और फुट ओवर ब्रिज के साथ साथ लिफ्ट भी लगाया जाएगा। तो चलो नीचे जाके आप लोगों को दिखाएंगे तो किस तरह का CONSTRUCTION का वर्क हो रहा है। आप लोग कौन, आप लोग अगर कोई उड़ीसा से है जरूर कमेंट करके बताना, और आप लोग कौन-कौन उड़ीसा से वो भी कमेंट करके बताओ। तो फिलहाल ये हम लोग चल रहे हैं दोस्तों ये प्लेटफॉर्म नंबर 1 और 2 के पास, और प्लेटफॉर्म नंबर 1 में चलेंगे दोस्तों इतना बुरा हालत हुआ पड़ा है, लग रहा है कोई मतलब, मतलब क्या ही बोलूँ मैं, मतलब इतना बुरा हालत हुआ पड़ा है, आप लोगों को कुछ समझ नहीं आएगा स्टेशन में किधर जाऊँ ना जाऊँ। और ये आप लोग देख सकते हो एक एक्सप्रेस ट्रेन घुसते हुए, कोई West Bengal से जाता हुआ कोई एक्सप्रेस ट्रेन है। और ये फिलहाल मैं आ चुका हूँ अभी दोस्तों प्लेटफॉर्म नंबर 1 पे, और प्लेटफॉर्म नंबर 1 पे बहुत ही ज़्यादा भारी भरकम भीड़ भी लगी हुई है। लेकिन दोस्तों एक बात मैं कह सकता हूँ कि एरिया बहुत ज़्यादा है नहीं फिलहाल के दिनों में, पता नहीं इन फ्यूचर क्या हो, लेकिन बहुत ज़्यादा एरिया नहीं है। अगर, अ, कोलकाता हावड़ा जैसे स्टेशनों में जितना ज़्यादा, अ, हर रोज़ लोगों का भीड़ होता है, अगर इस जगह पे हो जाए तो स्टेशन नहीं सह नहीं पाएगा, इतना ज़्यादा जगह नहीं है। और कुछ भी हो, लेकिन जो स्टेशन का मेन बिल्डिंग है आप लोगों को पहले भी दिखाया हूँ। और राइट साइड में दोस्तों उसका जो मेन बिल्डिंग है एक्चुअली, जहाँ पर शायद टिकट काउंटर भी हो, तो ये आप लोग देख सकते हैं ये बाहर जाने का रास्ता है। और ये कुछ स्टेशन का लुक्स आप लोग देख सकते हैं किस तरह का है। आगे जाते हुए अगर आप लोगों को दिखाऊंगा ना तो आप लोगों को पता चलेगा कि, कि देखो राइट साइड में अगर आप लोग देखो फिलहाल ये एक, अ, फुट ओवर ब्रिज के साथ साथ शायद इस जगह में लिफ्ट बन रहा है। एक एक्चुअली ये लिफ्ट है, लिफ्ट बनाया जा रहा है। और मैंने जितना देखा है, जितने भी REDEVELOPMENT का काम चल रहा है सभी स्टेशनों में, सभी जगह जो लिफ्ट का जो है वो इस्तेमाल किया जा रहा है। और राइट साइड में देख सकते हैं ये एक पुलिस, अ, ऑफिस है, जितना मुझे लग रहा है आरपीएफ का ऑफिस है, जो कि पूरी तरह से तैयार है। दोस्तों आरपीएफ के लिए पहले ही काम हो चुका है <laughs> और आम पैसेंजर के लिए बाद में हो रहा है। कोई बात नहीं, होने दो, धीरे धीरे सभी काम हो रहा है। और ये आप लोग देख सकते हैं कटक का जो प्लेटफॉर्म नंबर 1 है उस पर राइट साइड में देखेंगे तो फुट ओवर ब्रिज का जो मेन स्ट्रक्चर है, अ, जो कि ढलाई है नीचे से उठता है, वो भी बनाया गया है। और ये कटक का एंड, प्लेटफॉर्म नंबर 1 का एंड तक। और ये आप लोग देख सकते हैं पूरी तरह से जो ब्लू कलर का टीना से दोस्तों घेर दिया गया है, क्योंकि हो सकता है कोई अनहोनी भी हो जाए, इसी के चक्कर में जो है पूरी तरह से उसको कवर कर दिया गया है ताकि कोई प्रॉब्लम ना हो आम पैसेंजरों का। और ये आप लोग देख सकते हैं प्लेटफॉर्म नंबर 2 दो पे दोस्तों आ चुका हूँ मैं और प्लेटफॉर्म दो पे देखेंगे कि बैठने की जगह बहुत अच्छा से अभी नहीं बनाया गया और भी ज़्यादा बनाया जा रहा है, जो कि पूरी तरह से कंस्ट्रक्शन मोड में है कटक का इस railway station में। और ये आप लोग देख सकते हैं कि प्लेटफॉर्म नंबर तीन पे आ चुका हूँ और प्लेटफॉर्म नंबर तीन पे ये आप लोग देख सकते हैं एक वेब फोर के साथ एक एक्सप्रेस रवाना होते हुए कटक का railway station से छोड़ते हुए, जो कि दोस्तों ये जो वेब फोर लोकोमोटिव है वो वाराणसी से है। तो ये आप लोग देख सकते हैं कि आई सी एफ कोच वाले एक्सप्रेस ट्रेन जो कि शायद साउथ की ओर जा रहा है। तो ये कुछ आप लोगों को नज़ारा दिख जाएगा अगर आप लोग cuttack railway station में आएंगे। और पहली दफ़ा दोस्तों मैंने कहीं गया और उस दिन बरसात नहीं हो रहा, तो ये मेरे लिए बहुत ही अच्छी बात है। और ये आप लोग देख सकते हैं कंस्ट्रक्शन वर्क, और ये आप लोग देख सकते हैं कि जो कोच पोजीशनिंग का जो बोर्ड है वो भी लगा दिया गया, आप लोग देख सकते हैं कौन सा कोच किस जगह पे आएगा वो भी लगा दिया गया। हालांकि देखो दोस्तों स्टेशन में फीचर्स का कोई कमी नहीं है, सुविधाओं को कोई कमी नहीं है। और ये देख सकते हैं प्लेटफॉर्म नंबर दो और तीन के बीच जो लिफ्ट लगाया गया है वो इस जगह पे हो रहा है, तो बहुत ही ह्यूज है। और एक्चुअली जितना भी लिफ्ट बनाया जा रहा है, लिफ्ट के साथ साथ जितना मेरा आइडिया है उसके साथ साथ जो है दोस्तों फुट ओवर ब्रिज भी बनाया जा रहा है, ताकि सभी लोग सभी चीज़ों के यूज़ कर सकें। एक्चुअली लिफ्ट में तो दोस्तों बहुत ज़्यादा जो है लोग जा नहीं सकते हैं, आ, कुछ स्पेसिफिक लोग ही जा सकते हैं, मतलब काउंटेबल लोग चौदह से पंद्रह, लेकिन फुट ओवर ब्रिज से आप लोग अनलिमिटेड लोग तो जाता आता रहता है। हालांकि कटक स्टेशन में दोस्तों बहुत ज़्यादा भीड़ तो होता ही है, लेकिन कुछ भी हो ये स्टेशन आप लोग देख सकते हैं कि बहुत ही ज़्यादा कंस्ट्रक्शन मोड में है। ये आप लोग देखो ऊपर में जो दो पूरी तरह से लिफ्ट के ऊपर का जो हिस्सा है, और ये आप लोग देखो इस जगह पे दोस्तों मुझे पता नहीं चल रहा है एक्चुअली इस जगह बनेगा क्या। हो सकता है वेटिंग हॉल बने, ऊपर में पूरी तरह से छत डाल दिया जाए, एकदम पूरी तरह से कवर कर दिया जाए जितना हो सकता है। और मुझे अगर गूगल में मिलेगा कि कटक स्टेशन का REDEVELOPMENT के बाद किस तरह का फुटेज होने वाला है, अगर मिलेगा तो मैं डाल दूंगा, तो देखता हूँ मैं। लेकिन ये इतना सारे पिलर क्यों लगाया गया कुछ समझ में नहीं आया मुझे। लेकिन इतना ह्यूज कंस्ट्रक्शन का वर्क मैंने पहली बार देखा किसी स्टेशन में होते हुए। एक्चुअली इतना बड़ा स्टेशन, लेकिन हावड़ा बहुत बार मैंने विजिट किया है, लेकिन हावड़ा में एक्चुअली कंस्ट्रक्शन वर्क इतना ज़्यादा है नहीं, मतलब क्या ही अब उसको बढ़ाया जाएगा। लेकिन तभी हावड़ा में भी दोस्तों फिलहाल के दिनों में कंस्ट्रक्शन वर्क चल रहा है। पंद्रह सोलह सत्रह मतलब पंद्रह और सोलह जो ट्रैक है दोस्तों उसको यूज़ किया जाएगा, जो कि फ़िलहाल में यूज़ नहीं किया जाता। और ये आप लोग देख सकते हैं प्लेटफॉर्म नंबर एक से किस तरह का व्यू आता है। तो चलो स्टेशन के और लास्ट तक चलते हैं। ये तो दोस्तों आप लोगों ने देखा साउथ की ओर जाते हुए, ये आप लोग देखेंगे कि West Bengal की ओर आते हुए जो कि एक छोर है स्टेशन का, और इस जगह पे और एक जो फुट ओवर ब्रिज है वो भी बनाया जा रहा है। और ये आप लोग देख सकते हैं कि किस तरह का नज़ारा है, और मौसम भी बहुत सुहाना है, बहुत ही मौसम सुहाना है। और ये आप लोग वीडियो दोस्तों कहाँ से देख रहे हो ज़रूर कमेंट करके बताना, और वीडियो कैसा लग रहा है ज़रूर कमेंट करके बताना। वीडियो अच्छा लग रहा है दोस्तों लाइक करो, शेयर करो, चैनल पर नहीं तो सब्सक्राइब करो, ताकि इस तरह का वीडियो इन फ्यूचर मैं ला सकूँ। देखो मैं घूमते घूमते जितना स्टेशन हो सकता है मैं आप लोगों को दिखाता हूँ कंस्ट्रक्शन वर्क, और एक्चुअली जो रेल फैंस है उन लोगों को शायद वीडियो अच्छा लगता भी होगा। तो दोस्तों लाइक ठोको वीडियो को, और ये आप लोग देख सकते हैं। एक्चुअली ये है जो cuttack railway station का एक्चुअली वेटिंग हॉल ये कह सकते हैं। और इसके पीछे में दोस्तों जो मतलब अपर क्लास का है, स्लीपर का है, सभी वेटिंग हॉल्स भी है, शॉप्स भी है। और स्टेशन के बाहर तो बहुत ज़्यादा मेरे को कुछ समझ में नहीं आया। इस साइड में भी टैक्सी स्टैंड भी है। आ, बहुत ज़्यादा मतलब असुविधा होगा नहीं। एक्चुअली कटक स्टेशन उड़ीसा का वन ऑफ द बिगेस्ट शहरों में से एक है। और इन फ्यूचर कटक को दोस्तों और खूबसूरत बनाया जा रहा है। इंडियन गवर्नमेंट और उड़ीसा के गवर्नमेंट दोनों के साथ में मिल के जो उड़ीसा का जो कटक शहर है उसको और भी ज़्यादा डेवलपमेंट किया जा रहा है। तो ये आप लोग देख सकते हैं स्टेशन के लगभग लगभग इस साइड में और ज़्यादा हिस्सा है नहीं। और ये लास्ट फुट ओवर ब्रिज है जो कि बहुत पुराना होगा। तो दोस्तों वीडियो किस तरह का लगा जरूर कमेंट करके बताना। वीडियो अच्छा लगा लाइक करो, शेयर करो, चैनल तो सब्सक्राइब करो। गुड बाय दोस्तों।